दोस्तो अगर देखा जाए तो दुनिया भर में कुत्तों की कई अलग अलग प्रकार की नसले पाई जाती हैं जो अपनी एक खास पचान के कारण जानी जाती हैं लेकिन आज हम आपको दुनिया के 10 सबसे बड़े कुत्तों की बिट्स के बारे में बताने वाले हैं जो इतने बड़े हैं कि उनके सामने 6 फिट का इंसान भी बच्चा लगेगा दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप उस लाल कलर के बटन को दबा कर उस गंटी के निशान को दबाना बिल्कुल ना भूलें ग्रेट डेन कुत्तों की प्रजातियों में ग्रेट डेन दुनिया के सबसे बड़े कुत्तों में से एक हैं ये कुत्ते अपनी खास लंबाई और इनके अच्छे विवार के लिए पूरी दुनिया बर में जाने जाते हैं और इनका मोल देश जर्मनी है ये कुत्ते शिकारी इंच से भी ज़्यादा उचे होते हैं और इनका वजन 60-90 किलोग्राम के आसपास होता है लेकिन कई ग्रेट डेन डोग की हाइट और वजन इससे भी अधिक हो सकता है क्योंकि दुनिया में मुझूद कुछ ग्रेट डेन डोग जिनका आकार सामान्य से अधिक हैं सन 2011 में ग्र साथ फिट चार इंच तक हो जाती थी लेकिन छे साल की उम्र में ही जेयूस की मिर्त्यू सन 2015 में हो गई थी क्योंकि ये कुट्टे केवल 6-8 साल के बीच ही जीवित रहते हैं इंग्लिस मस्टिप दुनिया के सबसे वजंदार और सबसे बड़े कुट्टों में से एक मानने जाते हैं इंग्लिश मस्टिक मूल लूप से इंगलेंड देश की नसल है जो कुटों की बहुत होशयार और चालाग नसल है और इसी कारण इन कुटों को सुरक्षा के लैजे से भी रखा जाता है यह दुनिया की सबसे पुरानी नसलों में से एक हैं पुराने समय में ये कुटे लड़ाई के लिए रखे जाते थे कुटों की इस नसल के हर कुटे का वजन करीब 7-120 किलोग्राम तक होता है जो की दुनिया के किसी भी कुटे की प्रजाति में देखने को नहीं मिलता और इनकी लंबाई करीब 27 से 35 इंच तक देखने को मिलती है नवंबर 1987 को इसी नसल के जोर्बा नामक कुत्ते को दुनिया के सबसे लंबे और वजन रार डोग होने का गिनिज बूक ओफ वल्ल रिकोर्ड भी दिया गया था जिसकी उंचाई 37 इंच और लंबाई 8 फिट 3 इंच मापी गई थी तता वजन 156 किलोग्राम था जो एक सामाज इंगलिश मस्टिप के वजन से कई गुना जादा था सेंट बर्नोड भारत में पाले जाने वाली एक जानी मानी नसले जोंकि अपने लंबे गने बालों और सुन्दता के कारण काफी पसंद की जाती है इसके साथ ही साथ ये दुनिया के सबसे बड़े डोग की सेनी में भी शामिल है सेंट बर्नोड डोग का मूल देश स्विर्जर लेंड है और इनके स्टूंगने की शमता बाकी कुत्तों के मुकाबले काफी जादा होती है और साथ ये बहुती समस्दार भी होते हैं बता दे कि एक सेथमंद सेंट बर्नोड डोग का वजन 64 किलोगराम से लेकर बर्यासी किलोगराम तक होता है और इनकी उंचाई 28 से 35 इंच तक होती है मुक्यतर इनका इस्तमाल बच्चाव कुतों के रूप में भी किया जाता है परन्तुं आज के समय में सेंट बर्नोड एक पारिवारी कुतों में से एक है और इने बच्चों के साथ खेलना भी काफी फसंद है न्यूफाउंड लेंड न्यूफाउंड लेंड डोग एक बड़े आकार के वर्किंग ग्रूप की नसल है जिसकी उत्पती मूल लूप से आईलेंड में मानी जाती है जिसके कारण जिसका नाम न्यूफाउंड लेंड रखा गया था अपने बड़े आकार के कारण न्यूफाउंड लेंड डोग को एक वर्किंग डोग के तोर पर गाड़ी खीचने, नाव की लाइनों को खीचने और मचवारों की साज़ता के लिए इस्तमाल किया जाता था और अगर बात करें इनके आकार के बारे में तो एक तंदूरुस्त न्यूफाउंड लेंड डोग का वजन पैतालीस से सितर किलोग्राम तक होता है और इनकी ओसत हाइट 27 से 31 इंच तक होती है ये कुत्ते काफी समस्दार और सेंसिटी होने के कारण अपने मास्टर की बात को जल्दी से मान लेते हैं और इनके सुंगने की शमता भी अच्छी होती है आईरिश वुलफाउंड आईरिश वुलफाउंड डोग एक बहुती पुरानी एवं प्राचिन डोग की नसल है ये कुत्ते मुकी रूप से आईलेंड में पाई जाते हैं और इनका खास इस्तमाल युद्धों और शिकार के लिए किया जाता है जैसा कि इनके नाम सही जाईर है कुत्तों की इस प्रजाती को खास बेड़ियों के शिकार के लिए इस्तमाल किया जाता था इसलिए इसको वुलफाउंटर भी कहा जाता है अमेरिकन केनाल कलब के नुसार वुलफाउंड डोग सभी कुत्तों की नसल में सबसे ज़्यादा लंबा मना जाता है एक आईरिश वुलफाउंड डोग का वजन 40 किलोग्राम से लेकर 70 किलोग्राम तक होता है तता उचाई 30 से 35 इंच तक हो सकती है बतादे कि वुलफाउंड डोग की उचाई ग्रेट डेन की तुलना में अधिक होती है और इनके पेर बहुती लंबे और मजुबूत होते हैं इसलिए उन्हें शिकार के समय बहुत तेज रप्तार से दोरते हुए भी देखा जा सकता है नेपोलीटन मस्टिप नेपोलीटन मस्टिप कुतों की सबसे बड़ी और बारी नसलों में से एक है यह नसल इटली में पाई जाती है और यह कुत्ते मुकी रूप से सुरक्षा के लेजे से भी रखे जाते हैं रोमन लोगों दुआरा एक बार कुतों की इस नसल का उप्योग युद्ध में भी किया गया था बड़े आकार वाले इन कुतों की लंबई लगबग 26 से 31 इंच तक हो सकती है और इनका वजन 55 से 90 किलोग्राम तक होता है इनका विशाल का शरीर बेहदी लचिला और फुर्तिला होता है इनकी चमडी डिली होने के कारण इनका चेरा भी लटका हुआ होता है ये कुत्ते बहुती समझदार और सुरक्षात्मक होते है लियोन बर्गर बारी बर्गम शरीर वाले कुत्तों की लियोन बर्गर नसल का नाम जर्मनी के लियोन बर्ग शर के नाम से बढ़ा है इनका चेरा काले रंग का होता है और इनके बागी शरीर पर शेर के जैसे बाल होते हैं इनका शरीर काफी मजबूत और लेचला होने के साथ साथ काफी विशाल और भीमकाई लगता है आम तोर पर इनकी लंबाई 26 से 32 इंच तक होती है और इनका वजन 45 से 80 किलो तक होता है बागी कुट्टो की तरह इने भी शुरुआत में ट्रेनिंग और समाजी करन की जुरुत होती है ताकि ये परिवार के साथ मिलनसार सभाव के साथ रह सके कुट्टो की ये प्रजाती खास अपनी वफादारी और बहादूर के लिए भी जानी जाती है कुट्टो की ये प्रजाती अपनी खास इंटेलिजेंस के लिए भी जानी जाती है साथ ये कुट्टे बेहदी फूर्तिले होते हैं कुट्टो की स्कोट्टिश डीर हाउंड नसल का जन्म स्कोटलेंड में हुआ था बतादे कि इनकी लंबाई और सुंगने की शमता अच्छी होने के साथ साथ ये कुट्टे शिकार करने में भी माहिर होते हैं शुरात में इने भी खास टरनिंग की जूरत होती हैं बतादे कि यह साइज में बड़े होने के कारण काफी लंबी स्लांग भी लगाते हैं और इनकी उचाई करीब 28 से 32 इंच तक होती हैं और इनका वजन 36 से 50 किलोगराम के आसपास होता है हाला कि यह कुट्टे हीरन के शिकार के लिए इस्तिमाल किये जाते थे परन्तु अब यह पारिवारिक महाल में रहने में भी सक्षम हैं ग्रेट पाइरेनिश ग्रेट पाइरेनिश कुट्टे अपनी सुंदता और वफ़ादारी के लिए दुनिया बर में मश्यूर हैं यह काफी खुपसूरत और ताकतवर होते हैं इसके साथ यह काफी सुरक्षात्मक नसल के होती हैं और इनका वचन 55-75 किलोग्राम के आसपास होता हैं कोमोडोर कोमडो डोग जिसे हंगेरियन कोमन मौप और हंगेरियन शिफ्ट डोग के नाम से भी चैना जाता हैं जो कि एक लंबे बाल वाली विश्चालकाई आकार की नसल हैं जिसका मूल देश हंगरी बताए जा कोमोडो डोग का शरीर काफी बारी और आकार में बड़ा होता है और इनके लंबे बाल उल्जे हुए और रसी के समान होते हैं एक वयस कोमोडो डोग का वजन 40-60 किलोग्राम तक होता हैं तता उंचाई 27-32 इंच तक हो सकती हैं तो दोस्तों यह थी दुनिया की 10 सबसे बड परकत वर कुटा कौन सा लगा हैं हमें कमेंट के मादियम से जरूर बताएं